हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। इन छोटे कुकिंग टिप्स की मदद से बनाएँ खाने को स्वादिष्ट। नंबर एक, अगर आपके खाने में नमक ज़्यादा हो जाता है तो ध्यान रहे कि नमक सबसे आखिर में डालना है। सब्जी के पक जाने के बाद या दाल के पक जाने के बाद सबसे आखिर में नमक डालने से नमक ज़्यादा भी नहीं होगा और स्वाद भी बढ़ेगा। टिप्स नंबर दो, खीर को पकाती हैं तो उसमें चीनी डालती हैं, लेकिन अगर आप हेल्दी खीर बनाना चाहती हैं तो मिठास के लिए खीर में गुड़ को टुकड़ों में काट कर डालें। इससे खीर का स्वाद भी बढ़ेगा और सेहत के लिए भी ये फ़ायदा करेगी। और नंबर तीन, घर में बेसन ख़त्म हो गया है और पकौड़े बनाने हैं तो बाज़ार भागने की ज़रूरत नहीं है। घर में रखी चने की दाल को ग्राइंडर में पीसकर फटाफट बेसन तैयार किया जा सकता है। और अगर समय है तो चने की दाल को आधे घंटे के लिए भिगोकर रख दें, फिर इसको पीसकर पकौड़े बनाएँ, काफ़ी टेस्टी बनकर तैयार होंगे। नंबर चार, घी में तलते समय कोई चीज़ बिखर रही है तो उसमें एक या दो डबल रोटी को पीसकर मिला दें। नंबर पाँच, यदि पुदीना धूप ना मिलने की वजह से ना सूख रहा हो तो थर्टी सेकेंड के लिए माइक्रोवेव में घुमाएँ। अब कांच के डब्बे में भर लें। नंबर छः, कोई भी भरमा सब्जी बनाते समय मसाले में थोड़ा सा भुना मूंगफली का चूर्ण डाल देने से सब्जी का स्वाद बढ़ जाएगा। नंबर सात, आलू उबालते समय पानी में एक चुटकी नमक डालने से छिलके उतारने में आसानी होगी। नंबर आठ, देसी घी को अधिक दिनों तक ताज़ा रखने के लिए उसमें एक टुकड़ा गुड़ और एक टुकड़ा सेंधा नमक डाल दें। नंबर नौ, दही से बनी सभी सब्जियों में नमक तभी डालें जब तक सब्जी में उबाल ना आ जाए। पहले से नमक डालने पर दही से बनी सब्जियाँ फट जाती हैं। नंबर दस, पनीर को नरम रखने के लिए उसे तलने के बाद गर्म पानी में डालें। इसके बाद ही उसे सब्जी में मिलाएँ और हल्का पकाएँ। तो ये हम फ्रेंड टिप्स फॉलो कर सकते हैं। इन टिप्स से हमारा कुकिंग का काम बहुत आसान और जल्दी हो जाता है। नंबर ग्यारह, अनाज अंकुरित करने के लिए महीन कपड़े में बांध फ्रिज में रखने से उसमें पानी में पड़े रहने जैसी स्मेल नहीं आएगी। नंबर बारह, रायते में नमक सर्व करते समय डालें, इससे रायता खट्टा नहीं लगेगा। नंबर तेरह, आटा गूंथते समय पानी की बजाय दूध का प्रयोग करें।
पूड़ियाँ नरम बनेंगी। अगर आपको मेरे टिप्स अच्छे लगे हों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना।